हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। आज की वीडियो में पुराने चैनल को लेकर बात करने वाला हूं, जिस पर काफ़ी टाइम से वीडियो डाला जा रहा है लेकिन कोई भी video viral नहीं हो रही, वह चैनल ग्रो नहीं हो रहा है। तो उसमें कि आपको क्या करना चाहिए, या मैं अपने आप से नहीं कह रहा हूँ, मैं काफ़ी रिसर्च के बाद कर रहा हूँ और YouTube ने भी यह बात कही है जिसे आपको ध्यान से सुनना चाहिए, जिसके बाद आपका चैनल 100% ग्रो होने वाला है। यदि आपका पुराना चैनल है तो 100% ग्रो होगा। बस आपको इन सभी बातों को अपने वीडियो में अप्लाई करना है। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को subscribe करके बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लें, जिससे हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है जिस टॉपिक पर हम वीडियो बना रहे होते हैं वह चलती नहीं है, बहुत समय लग जाता है, हमारी कोई video viral नहीं होती। तो ऐसे में आपको करना क्या चाहिए, मैं एक आजमाया हुआ तरीका बता रहा हूँ और बहुत सारे लोग इसे कर रहे हैं। यह प्रूफ मैं आपको खुद बताऊँगा कि आप जिसे आप खुद ढूंढकर महसूस कर पाएंगे कि यह सही बात है। मैं कोई बात इसमें गलत नहीं बता रहा हूँ, एकदम प्रैक्टिकल बात बता रहा हूँ, जिसे आप खुद रिसर्च करेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा। मैं भी तरीका भी बताऊँगा आपको रिसर्च करने का कि कैसे आप रिसर्च करते हैं इस टॉपिक पर कि आपका वीडियो क्यों ग्रो नहीं हो रहा, आपको कौन सी वीडियो डालनी चाहिए। तो ऐसे में आपको समझना पड़ेगा ध्यान से ये बातें, तभी आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने चैनल पर हज़ारों वीडियो डाल देते हैं लेकिन हमारा चैनल ग्रो ही नहीं होता है। उस पर हम मेहनत करते रहें, रेगुलर वीडियो डालते हैं, अच्छे अच्छे कंटेंट डालते हैं, फिर भी हमारा चैनल ग्रो नहीं होता है। तो ऐसे में जब आपका सब कुछ सही है, सब कुछ आप अच्छे से कर रहे हैं, तो आपको अपने चैनल के बारे में एक बार ध्यान देना चाहिए। YouTube भी यह कहता है यदि आपकी कोई वीडियो नहीं चल रही एक तरह की कैटेगरी के, तो आपको चेंजिंग करने की ज़रूरत होती है। तो ऐसे में आपको चेंजिंग क्या करना पड़ता है, मैं आपको वही बताने वाला हूँ। यदि आप एक नए यूट्यूबर हैं चाहे पुराने यूट्यूबर हों, आपको ध्यान से समझना होगा इस बात को। यह बात आप खुद जाकर प्रैक्टिकल करेंगे, किसी भी चैनल पर जाकर आपको यह बातें ज़रूर मिल जाएंगी। जो भी चैनल ग्रो हुए हैं इसी तरह से ग्रो हुए हैं। तो पहला बात यह है, जब भी हम किसी टॉपिक पर, एक टॉपिक पर वीडियो बनाना पड़ता है हमें YouTube में, तभी हम जाकर अच्छे से सक्सेस हो पाते हैं। यदि आप एक टॉपिक पकड़कर चल रहे हैं, कोई भी टॉपिक हो, ब्लॉगिंग हो, YouTube टिप्स से हो, मोबाइल से रिलेटेड हो, न्यूज़ से रिलेटेड हो, इंटरव्यू से रिलेटेड हो, जिस भी तरह का आपका वीडियो हो या आपका अपने कैटेगरी को डिसाइड किया है, वहाँ पे आपको थोड़ा चेंजिंग करने की ज़रूरत है। आपको करना क्या है, अगर उस तरह की वीडियो आपके चैनल पर नहीं चल रही हैं तो आपको सीधा सीधा करना क्या है, एक नया टॉपिक उठाना है, एक अलग कैटेगरी की वीडियो बनानी है और दो चार वीडियो आपको अच्छे से बनानी है जो अपने चैनल पर एडिटिंग करके डालनी है। आप देखेंगे कि उस वीडियो पर 100% व्यूज आएगा। यदि आपकी जिस तरह की वीडियो चल जाती हैं, वायरल हो जाती हैं, आपको वही कंटेंट अपने चैनल में डालते रहना और आपका चैनल अचानक से ग्रो हो जाएगा। यह एक सही तरीका है अपने चैनल को ग्रो करने का। यदि आपका पुराना चैनल हो गया, बहुत सारी वीडियो आपने डाल दी है, तो 100% इस तरह से आपका चैनल ग्रो हो जाता है।
अब बता देता हूं कि आप इस बारे में रिसर्च कैसे कर सकते हैं। जो भी चैनल ग्रो हुए हैं, सबसे पहले आपको उनके सबसे पुरानी वीडियो को देखना है, बहुत पुरानी वीडियो को देखना है। उनके लास्ट में जब आप जाएंगे, उन्होंने कहाँ से शुरुआत की है और कहाँ से पहुँच गए हैं, इस चीज़ को आप नोटिस करिएगा। वहाँ पे आप देखेंगे शुरू में या तो जिस टॉपिक पे अभी वीडियो बना रहे हैं वही टॉपिक होगा या दूसरा होगा। कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने टॉपिक को, वही पुराने टॉपिक को ग्रो कर ले जाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जिनका टॉपिक पुराने टॉपिक पर ग्रो ही नहीं होता है। तो ऐसे में करेंगे क्या, जो भी जो भी चैनल ग्रो हुए हैं उनकी पुरानी वीडियो को देखना है। वहाँ पर देखेंगे कि आप कोई अलग तरह का ही टॉपिक वहाँ पे चल रहा था, फिर उन्होंने जब टॉपिक चेंज किया तो आप देखेंगे यहाँ पे उनका चैनल धीरे धीरे ग्रो होना शुरू हो गया। तो यहाँ पे आपको समझना, चाहे जितने चैनल पे आप जाके देखेंगे, जितना भी चैनल आप देखेंगे ऐसा ही आपको मिलेगा। तो आपको भी यही करना है कि अपने भी टॉपिक को चेंज करना है। यदि आपका उस टॉपिक पे नहीं चल रहा, टॉपिक चेंज कर दें। अगर ऐसा भी नहीं होता है, लास्ट में एक काम आपको और करना चाहिए, आपको वह चैनल चेंज करके नया चैनल बनाना चाहिए। नया चैनल बनाने से भी आप लगभग ग्रो हो जाते हैं, बहुत सारे चांसेस ऐसे बन जाते हैं आपका चैनल अचानक से ग्रो हो जाता है, क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस हो जाता है काम करने का, एडिटिंग करने का, काफ़ी नॉलेज हो जाती है। इस तरह से आप जल्दी से और ग्रो हो जाते हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को subscribe करके वीडियो को लाइक करिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।